रविवार के दिन सेक्टर 14 थी जैन स्थानक में चल रहे चोमासा के इंतर्गत जैन मुनी शिरी सुरिंदर जी महाराज द्वारा अपने परवचनों से अमरित वर्शा की गई जिसमें बड़ी संख्या में श्रधालू ने पहुंचकर धार्मिक लाप प्राप्ट किया इस अफसर पर जैन मुनी जी महाराज द्वारा महा भारत कालीन महाराज करण दानवीर के होने पर उनकी सुर्य वंशी शक्तियों के बारे में अपने परवचनों के माध्यम से उपसी संगत को बताया गया उन्होंने कहा कि महाराजार दानवीर करण जिनके नाम पर करण नगरी करनाल का नाम रखा हुए वास्तव में शूरवीर और दानवीर थे उन्होंने अपनी मृत्यू शहिया पर पड़े होने के बात भी उनकी परिक्षा सादू के रूप में लेने आये स्वयम भगवान को अपने मुह से सोने का दात निकाल कर भेट किया गया इस कड़ी परिक्षा में उन्होंने अपने धरुषबान से जबीन से गंगा की धारा को परवाहित किया और जूटे दात को धोकर सादू के भेश में आये स्वयम भगवान को भेट किया उनके इस दानवीर की छवी को देखकर भगवान स्वयम परसंद हुए और इसी परसंग को आगे बढ़ाते हुए जैन मुनी जी महराज द्वारा अपने परवचनों का माध्यम बनाया गया जिसको लोगों ने खूब पसंद किया गोरतलब है कि जैन मुनी जी महराज चार महीने के लिए यहां परवचन करने आए हुए है जिसको सुनने के लिए बड़ी संख्या मिश्रुदालू कोंचकर धारमी कलाब पराप कर रही है हित बोले ये दात खूण में भरे पड़े अन किसी की नजर पड़ी तो काम में भारी विगर पड़े को आरे दानमीर हमें तुषाएगा ये दात किसमें भरे हुए है पूल में भरे हुए है और अगर किसी ने जिया महरार लेने के देने पड़ जाएंगे पुलिसमाले वैसे भी नहीं चोड़ते ना अगर किसी की नजर पड़ गई तो सीधा का समझेंगे